कि अगर आप क्रिकेट देखते होंगे, अक्सर मैं अपने चीज़ों में क्रिकेट का एग्जांपल लेता हूँ, एक बहुत ही क्रिकेटिंग शॉट है पुल शॉट। अब रोहित शर्मा से पूछोगे तो वो कहेगा पुल शॉट इज नथिंग यार, इसे कौन नहीं खेल सकता, क्योंकि मैं तो 10 में से 6 बार या 7 बार छक्के मारूंगा इस पर। लेकिन वही आप बात करोगे श्रेयस अय्यर की, तो 10 में से 6 बार आउट हो चुका है, तो वो कहेगा no, pull shot is not good. So it depends on the mind and your skills, right? So first of all कि आप ये डिफ़िकल्ट और ईजी का कॉन्सेप्ट हटा देंगे ना, तो आप उसी डिफ़िकल्ट चीज़ों को जो है मास्टरी कर सकते हैं। पहली लड़ाई जो है माइंड से होती है, तो पहले ये कि कौन डिफ़िकल्ट है, कौन हार्ड है और कौन जो है ईजी है, ये दूसरों के ओपिनियन से डिसाइड नहीं करना है।
Hey guys, welcome to Vedemy. मैं हूं आपका दोस्त एंड होस्ट विशाल सिंह। आज के इस Vedemy एपिसोड टॉक 2 में मेरे साथ हैं Virendra Singh, रवीना राय एंड मनीषा मैम, जो आपके डील करेंगे आपके क्वेश्चन से। तो चलिए बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। How do I study better, ये मैं पूछना चाहूँगा वीरेंद्र सर से।
So once again welcome to the session guys, and पहला जो क्वेश्चन uh, विशाल सर ने पूछा है कि how do I study better, तो there is a lots of techniques, but अगर मैं इन शॉर्ट बात करूँ तो आपको तीन चीज़ों पे हमेशा फोकस रखना चाहिए, that S P R, that means study, practice and recalling. और ये तीन चीज़ें आपके डेली बेसिस पे चलना चाहिए। सबसे पहले जो भी आप लेक्चर्स देते हैं या जो भी चीज़ें आप करते हैं, तो आप स्टडी करिए पहले उन चीज़ों को, जो भी पढ़ रहे हैं, जो भी वीडियोज़ के थ्रू, अगर आपने कोई कोर्स परचेस किया तो आप उन कोर्सेज को देखिए, या लेक्चर्स के माध्यम से अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो जो भी बुक से आप पढ़ रहे हैं, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपका प्राइमरी काम होना चाहिए कि पहले आप स्टडी करिए, देन जो आप पढ़ रहे हैं वो उसको प्रैक्टिस करिए उसी दिन और उसको रिकॉल करिए। और रिकॉल के लिए डिटेल वीडियो आपको इसी चैनल पे मिल जाएगा, आप देख सकते हैं Vedemy के यूट्यूब चैनल पे कि कैसे आपको रिकॉल करना चाहिए। तो आप स्टडी प्रैक्टिस रिकॉल को शुरू के टाइम में जब आप प्रिपेयर कर रहे होते तो आपको 70 15 15, यानी अगर आप 10 घंटे पढ़ रहे हैं तो 7 घंटे स्टडी करिए, 1.5 घंटे प्रैक्टिस और 1.5 घंटे रिकॉल करिए। अगर आप ये 10 घंटे के हिसाब से तो 5 घंटे में फिर हाफ करके आप उस इस तरीके से मैनेज कर सकते हैं।
थैंक यू सर. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछते हैं रवीना मैम से। रवीना मैम, आपके क्वेश्चन के what resources should I use for study purpose?
Thank you so much sir for asking this questions. तो इसके लिए पहले मैं ये मेंशन करना चाहती हूँ कि जब भी हम रिसोर्सेज की बात करें तो उससे पहले ज़रूरी है कि आप अपनी जो प्रिपरेशन है वो किस तरीके से कर रहे हैं। अब आप प्रिपरेशन दो तरीके से कर सकते हैं, या तो सेल्फ स्टडी के थ्रू आप प्रिपेयर कर रहे हैं या ऑनलाइन ऑफलाइन किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट के थ्रू प्रिपेयर कर रहे हैं। तो जब भी आप सेल्फ स्टडी की बात करेंगे तो उसके लिए ज़रूरी है स्टैंडर्ड बुक को चूज़ करना, यूनिट्स को चूज़ करना। तो सबसे पहले रिसोर्स में अगर देखें तो सेल्फ स्टडी के लिए सबसे अच्छा रिसोर्स है स्टैंडर्ड बुक, लेकिन उसका एक ये है कि आप उसके कंटेंट को किस तरीके से शॉर्ट कर रहे हैं। तो standard book one of the resource है। एंड अगर आप ऑनलाइन या ऑफलाइन किसी इंस्टीट्यूट के साथ जुड़े हुए हैं तो वहाँ पर ऑलरेडी आपको शॉर्टेड मटेरियल ही मिलता है। जैसा कि आपको पता है कि Vedemy पर भी CSIR का कोर्स लॉन्च हो चुका है, जिसकी क्लासेस एट ऑफ जनवरी से शुरू होने वाली हैं, तो आप यहाँ भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.
Thank you Raveena ma'am.
सो नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा मनीषा मैम से कि how important are mock test, mock test कितने इंपॉर्टेंट हैं?
मॉक टेस्ट के बारे में मैं बोलना चाहूँगी कि मॉक टेस्ट जो है वो बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये आपको रियल टाइम एनवायरनमेंट प्रोवाइड करते हैं क्वेश्चन से डील करने का। आपको बिल्कुल वैसा फील होता है जैसे आप एग्जाम हॉल में फील करते हो। इसके अलावा ये आपको टाइम मैनेजमेंट का लेसन देगा। आप जितने ज़्यादा मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करोगे आपको पता चलेगा कि आप कितने टाइम में कितने क्वेश्चन डील कर पा रहे हो। इसके अलावा आपके कॉन्सेप्ट के डेप्थ भी जो है, जो आपने कॉन्सेप्ट पढ़ रखे हैं, उन, आपने उनको कितने डेप्थ में समझा है, ये जब आप मॉक मॉक टेस्ट देते हैं तो वहाँ आपकी गलतियाँ, आपकी कॉन्सेप्ट में डेप्थ नॉलेज जो है वो आपको पता चल जाती है। ये पता चलता है कि कौन सा यूनिट आपने बेटर किया है, किस यूनिट के क्वेश्चन आप बेटर अटेम्प्ट कर पा रहे हो। ये सारी चीज़ें आपको मॉक टेस्ट देने से पता चल जाती हैं। तो मॉक टेस्ट देना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
Thank you, thank you Manisha ma'am. So next question मैं वीरेंद्र सर से पूछना चाहूँगा कि how can I manage my study time.
So, uh, जैसे कि आपने uh, पूछा कि कैसे मैनेज करना है स्टडी टाइम को, तो इसके लिए there is like different techniques, but एक टेक्निक्स आती है जिसमें हम एक एनालिसिस बोलते हैं कि आप उसको क्लासीफाई करिए पहले दो कैटेगरीज में कि आप जो भी आपके पास दिन भर का टास्क है, क्योंकि 24 घंटे में आप क्या कर रहे हैं, अगर आपने उस टाइम को अलॉट कर लिया बेसिक तौर पे, तो वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि पहले अपने टास्क को डिफाइन करिए कि वेदर टास्क जो है वो इम्पॉर्टेंट है या नॉट इम्पॉर्टेंट है। तो आपके पास जितने भी दिन भर में काम है उन काम को पहले दो कैटेगरी में डिवाइड करिए कि इंपॉर्टेंट और नॉट इंपॉर्टेंट, और जो इंपॉर्टेंट टास्क है उसको फिर आप दो कैटेगरी में डिवाइड करिए कि अर्जेंट और नॉट अर्जेंट। तो जो सबसे अर्जेंट और सबसे इंपॉर्टेंट काम हो सबसे पहले उसको फिनिश करिए, उसके बाद जो इंपॉर्टेंट लेकिन अर्जेंट नहीं है उसको आप किसी के थ्रू जो है वो या बाद में उसको दे सकते हैं कि अभी अर्जेंट नहीं लेकिन इंपॉर्टेंट है तो कल करेंगे। इसके बाद आता है दूसरा कैटेगरी जो नॉट इंपॉर्टेंट का था, उसमें भी दो में आप डिवाइड करेंगे अर्जेंट एंड नॉट अर्जेंट। तो जो नॉट इंपॉर्टेंट काम है लेकिन अर्जेंट है उसके लिए आप किसी का सहारा ले सकते हैं, किसी दोस्त का, क्योंकि वो इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन अर्जेंट है। तो जैसे किसी फूफा को ले आना है जो है आपके स्टेशन से, या किसी मामा जी को लेके आना है, तो आप दोस्त को भेज दिया कि भाई पिकअप कर लो, क्योंकि वो अर्जेंट तो है लेकिन इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट क्या है कि अगर आपकी पढ़ाई करनी है तो आपको वो अर्जेंट भी है और इंपॉर्टेंट भी है, तो पहले वो आप फिनिश करिए। तो कुछ ऐसे काम्स को आप चार कैटेगरी में तोड़ते हैं, important urgent, important not urgent, उसके बाद not important urgent and not important not urgent. तो जो नॉट इंपॉर्टेंट नॉट अर्जेंट की कैटेगरी में आते हैं वो सारे टाइम वेस्ट के काम होते हैं, जैसे रील्स, शॉर्ट्स, ये सब होते हैं। इसको आप क-, तभी देखिए जब आपके पास टाइम हो, फ्री टाइम हो। और उसके अलावा जो इंपॉर्टेंट और अर्जेंट है वो सबसे पहले करिए, फिर उसके बाद दूसरे टाइम पे करिए इंपॉर्टेंट नॉट अर्जेंट, और जो नॉट इंपॉर्टेंट अर्जेंट है उसको किसी की हेल्प से करिए, और नॉट इंपॉर्टेंट नॉट अर्जेंट को तो आप अवॉइड ही करिए तो बेहतर रहेगा। इस तरीके से जब अपने टास्क को डिवाइड कर लेंगे, दिन भर में उसे टाइम अलॉट कर देंगे, तो आपके लिए टाइम मैनेज करना बहुत आसान हो जाता है।
तो मैं इस क्वेश्चन को एक्सटेंड करना चाहूँगा कि लाइक कि अगर आप कोई एमएससी कर रहा है, किसी क्लासेस चल रही हैं, कोई जॉब कर रहा है, तो फिर उसमें कैसे मैनेज करें टाइम?
सो, जब हम टाइम मैनेजमेंट खासकर प्रिपरेशन जॉब के साथ करना चाहते हैं तो हमारे पास क्या होता है कि कोई फुल टाइम जॉब कर रहा है, कोई पार्ट टाइम जॉब कर रहा है। तो अगर आप फुल टाइम जॉब कर रहे हैं तो लगभग सुबह नौ या दस से जो है पाँच या छः बजे तक आप वर्क करेंगे, या पार्ट टाइम कर रहे हैं तो भी वो चीज़ें होती है। तो आपके पास देखिए समय की अवेलेबिलिटी, जैसा मैंने बोला कि आप चौबीस घंटे को स्लॉट करिए कि आप चौबीस घंटे में आपका कहाँ पे कितना समय एंगेज्ड है ऑलरेडी। जो आप वही बात है कि वो इंपॉर्टेंट भी अर्जेंट भी है, तो वो आपका स्लॉट जैसे नौ से दस या दस से पाँच या दस से छः जो है फिक्स हो चुका है। अब आपके पास जो समय बचा है उसमें आप फालतू का टाइम वेस्ट मत करिए। मतलब आपके पास अगर छः के बाद एक घंटे आधा घंटा रेस्ट किया, फिर उसके बाद जो टाइम अवेलेबल है उसमें अगर आप कोई कोर्स परचेज किए तो रिकॉर्डिंग से पढ़िए, जैसे Vedemy पे कोर्सेज आ ही रहे हैं। इसके अलावा जो है अगर आपने सेल्फ स्टडी करनी है तो आप जो भी बुक्स प्रेफर कर रहे हैं आप उससे पढ़िए। तो I would like to recommend कि आप अपने जो है स्लॉट को पहले फिक्स कर लीजिए कि मेरे जो ऐसे स्लॉट्स हैं जो एकदम जिसमें मैं कुछ कर ही नहीं सकता, जॉब कर रहा हूँ, या एमएससी वाले बच्चों के लिए भी मैं बात करूँगा, तो जॉब वाले पहले फिक्स कर ले कि मुझे कितना दो चार घंटे जो मिल रहा है आफ्टर जॉब मुझे उसमें पढ़ना है, मुझे उसमें जो है बकैती या फालतू का काम नहीं करना है। तो वो सब काम अगर आप अवॉइड करके उसमें पढ़ेंगे तो आप मैनेज कर सकते हैं, लेकिन आपको एफर्ट थोड़ा ज़्यादा पुट करना पड़ेगा क्योंकि आपके पास समय की कमी है। और एमएससी वालों के लिए तो अच्छा है कि आपके यूनिवर्सिटी में जो है चीज़ें पढ़ाई जा रही होती हैं और वहाँ पे ऑलरेडी आपके साथ ऐसा नहीं कि कुछ अलग काम करना है, स्टडी वहाँ भी करनी है और स्टडी यहाँ भी करनी है। तो आप ऐसे यूनिट्स को टारगेट करिए, ऐसी चीज़ों को पढ़े जो कि आप जो है दोनों जगह पे कॉमन हो और CSIR के लिए भी इम्पोर्टेंट हो। दूसरा, जब मैं भी, आप भी एम टेक के और पी एच डी किए हुए, मैं भी किया हुआ, तो we know that कि लाइक ये लोग भी किए हुए, तो हमें पता होता है कि हम पूरे टाइम जो है इस सेमेस्टर्स में नहीं पढ़ रहे होते, हमें एग्जाम से पहले ही पढ़ना होता है। एंड I like कि मुझे एग्री करेंगे आप सभी लोग, तो वो जो है कि Last night fight, exactly.
Last night five.
तो उस वजह से कि आप इतना अगर आप एमएससी का प्रेशर लेके बैठे रहोगे, जबकि आपको पता है कि आप चाहे कितना टेंशन ले लो, एक रात पढ़ना पहले ही है जब आपको सेमेस्टर देना है, तो इतना लोड नहीं लेना। आप क्लासेस के बीच में, पीरियड्स के बीच में जो समय मिलता है या कोई क्लास नहीं जा रही होती तो आप दोस्तों के साथ तफरी काटने के बजाय उसमें क्वेश्चन सॉल्व करो, प्रैक्टिस करो। तो उन टाइम्स को, क्योंकि यूनिवर्सिटीज़ में या कोई भी कॉलेजेस में नौ से छः पूरी पढ़ाई नहीं होती, उसमें एक दो पीरियड डेली ऐसा होता है जो कि बोरिंग या जो कि खाली चला जाता है, उन टाइम को यूटिलाइज करो और उसके बाद जो समय है उसमें जैसे आप जॉब वाले कर रहे हैं वैसे आपको भी पढ़ना ही पड़ेगा, क्लासेस देखने पड़ेंगे। ठीक है।
Thank you Virendra sir. So next question मैं रवीना में पूछना चाहूँगा, कैसे हैंडल स्ट्रेस को हैंडल करें? लाइक कि प्रिपरेशन के टाइम स्ट्रेस आता है, एग्जाम के टाइम स्ट्रेस आता है, तो मल्टीपल स्ट्रेसेस आते हैं, तो उनको एक साथ कैसे डील किया जाए?
एक्चुअली सर स्ट्रेस होने के बहुत सारे रीज़न हैं, लेकिन अगर हम यहाँ पे प्रिपरेशन के दौरान स्ट्रेस की बात करें तो आपको स्ट्रेस तब होता है जब आप प्रॉपर चीज़ों को प्रिपेयर नहीं कर रहे होते हैं। अगर आप हर एक डे आपका एक टास्क होना चाहिए और अगर आपने उस टास्क को पूरा नहीं किया तो ऑब्वियस सी बात है आने वाले टाइम में आपको उसका स्ट्रेस होगा कि मैं, मुझे जो पढ़ना था, मैंने जो एम किया था या जो मैंने टारगेट किया था वो पूरा नहीं हुआ है। और डे बाय डे ये जो टारगेट जब हम पूरा नहीं कर पाते तो एकदम से हमारे ऊपर आ जाता है बर्डन।
तो आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको अपनी चीज़ों को प्रायोरिटाइज़ करना है, एक प्रायोरिटी देनी है कि आपको एक दिन में कितना टास्क कंप्लीट करना है। अगर आप प्रिपरेशन की बात कर रहे हैं, कोई यूनिट प्रिपेयर कर रहे हैं, उसके टॉपिक्स को आप डिसाइड कर लीजिए कि एक दिन में आप कितना प्रिपेयर करेंगे। सेकंड चीज़ जो है वो ये है कि आपको खाली प्रिपरेशन नहीं करनी है, आपको स्ट्रेस दूर करने के लिए कुछ पॉज भी लेना है। जैसे अगर आपने 2 घंटे पढ़ाई करी, 3 घंटे पढ़ाई करी, 4 घंटे, जितना भी जो कर रहा है, उसके बाद आप थोड़ा सा, अ, एक पॉज लीजिए। साथ ही साथ अगर आपको कुछ करना पसंद है, जैसे आपको खेलना पसंद है, सॉन्ग सुनना है या जो भी आपकी हॉबी है, तो साथ में आपको वो सारी फिजिकल एक्टिविटीज़ भी करनी है। और एक रिवॉर्ड की भी बात आती है, अगर आप कोई भी चीज़ कर रहे हैं, किसी टास्क को कंप्लीट कर ले रहे हैं, जैसे अगर आपने एक दिन के लिए कोई टास्क लिया अपने लिए, कोई एक टारगेट बनाया, वो फिनिश्ड हो गया, तो एटलीस्ट आप अपने आप को रिवॉर्ड दीजिए, आप अपने आप को अप्रिशिएट करिए, क्योंकि अगर आप खुश रहते हैं तो स्ट्रेस कम होता है और स्ट्रेस कम होगा तो आप प्रिपरेशन बहुत अच्छे से करेंगे। तो सबसे पहले आपको प्रायोरिटाइज़ करना है अपने आप के लिए कि आपको हर एक दिन का एक एम रखना है और उसको कंप्लीट करना है। जैसे जैसे आप हर एक डेज़ के अपने एम को कंप्लीट करेंगे तो देखिएगा कि आपको स्ट्रेस बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन आप एक या दो दिन में नहीं करते, आपको at least 5 to 6 month उसको प्रिपेयर करना रहता है। और आप देखेंगे कि हर एक एक दिन अगर आप अच्छे से एम को टारगेट कर रहे हैं, उस सारे टारगेट को फिनिश कर रहे हैं, तो एट द लास्ट डे आपकी सारी प्रिपरेशन हो जाती है इफेक्टिव वे में और आपको कोई स्ट्रेस भी नहीं होता। तो आप हर एक दिन का अच्छे से टारगेट फिक्स करिए, उसको प्रिपेयर करिए और फाइनली उसको फिनिश्ड भी करिए, सो आपको स्ट्रेस नहीं होगा। Thank you.
Thank you Raveena ma'am. So next question मैं मनीषा मैम से पूछना चाहूँगा कि लाइक कि अभी नेक्स्ट सेशन में हमारे पास मल्टीपल एग्जाम्स आएंगे, Csir आने वाला है, DBT आने वाला है, icmr आने वाला है, किसी की कई लोगों का cuet pg अभी आने वाला है, तो इन सारे मल्टीपल एग्जाम्स को कैसे एक साथ हैंडल किया जाए?
अ, ऐसा है कि बहुत सारे बच्चे हैं जो CSIR, UGC NET और DBT, GATE सबकी तैयारी कर रहे होते हैं एक साथ। तो जब भी कोई बच्चा इन सारे एग्जाम की एक साथ तैयारी कर रहा होता है तो एक चीज़ कॉमन होती है उनमें कि ये अगर आप लाइफ साइंस से हो तो आप लाइफ साइंस के फील्ड में ही इन सबको अप्लाई करोगे। तो इस बात का एडवांटेज ये हो जाता है कि जब भी syllabus देखोगे आप तो उसमें बहुत सारे टॉपिक्स जो होंगे आपको कॉमन मिल जाएंगे। तो आपको सबसे पहले आइडेंटिफाई करना है कि इनके syllabus में कॉमन टॉपिक्स कितने हैं। जैसे ही आपने आइडेंटिफाई किया कि ये ये टॉपिक्स जो हैं वो कॉमन टॉपिक्स हैं, तो आप उनको कहीं नोट कर लो और सबसे पहले ट्राई करो कि उन कॉमन टॉपिक्स को कवर कर लें। जैसे ही आपके टॉपिक्स कॉमन टॉपिक्स जो हैं कवर हो जाते हैं, फिर जो डिफरेंट टॉपिक हैं उनको कवर करो। इसके अलावा साथ-साथ में ये जितने भी एग्जाम्स की आप तैयारी कर रहे हो उनके मॉक टेस्ट देना नहीं बोलो, क्योंकि हो सकता है syllabus सब में सेम हो लेकिन क्वेश्चन की डेप्थ जो होगी वो हर एग्जाम में अलग होगी। icmr में अलग होगी, GATE में अलग होगी, Csir में अलग होगी। तो मॉक टेस्ट का प्रैक्टिस करना तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा, क्योंकि अगर भले ही आपने सेम syllabus सबके लिए पढ़ रखा है लेकिन आपने टेस्ट की प्रैक्टिस नहीं की है, क्वेश्चन के डेप्थ की प्रैक्टिस नहीं की है, तो वहाँ सब गड़बड़ हो जाएगा। तो मॉक टेस्ट की तैयारी करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है।
Thank you Manisha. So इसी में मैं ऐड ऑन करना चाहूँगा कि Vedemy जो है Csir के साथ साथ, अ, मल्टीपल एग्जाम्स को टारगेट करने के लिए अलग से बैच लेके आया जिसका नाम है ऑल एग्जाम्स, जहाँ पे आपको Csir के साथ जो भी DBT और icmr डिफरेंट syllabus है वहाँ पे कवर किए जाएंगे। सो, अगर आप मल्टीपल एग्जाम्स टारगेट कर रहे हैं तो ऑल एग्जाम्स का जो बैच होगा आपके लिए काफ़ी यूजफुल होगा, क्योंकि बाद में आप जाके जब DBT और icmr का इंडिविजुअल पैकेज लेंगे तो वो प्राइस बढ़ जाएगी। तो इसमें अच्छ-, अच्छी, अच्छी चीज़ यही होगी तब कि सारे एग्जाम्स का पैकेज एक ही साथ ले लें। सो नेक्स्ट क्वेश्चन मैं वीरेंद्र सर से पूछना चाहूँगा कि, अ, लास्ट मिनट रिवीजन के लिए कोई टिप्स?
अ, सर ये तो लास्ट मिनट रिवीजन के लिए आप, अ, जब भी कुछ करना चाहेंगे पहले उसकी प्रिपरेशन हो चुकी होती, क्योंकि आपने अगर कभी पढ़ा ही नहीं तो आप रिवीजन करोगे क्या लास्ट मिनट में। तो <laughs> इसमें मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा कि जो लोग अभी Vedemy पे रिकॉलिंग एक्सप्रेस देखे होंगे दैट्स गुड, अगर नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं कि 2 या 3 घंटे में पूरी यूनिट फिनिश की जा सकती है। और it is possible only if you are doing the recalling of the concepts earlier. Like अगर फॉर एग्जांपल मैं हमेशा रिकॉलिंग के लिए या रिवीजन के लिए बोलता हूँ कि जैसे बच्चे जो शुरू में नहीं करते रिकॉलिंग, उन्हें लगता है कि पहले पूरा यूनिट कंप्लीट कर लेंगे तब रिवीजन करेंगे, that is a wrong approach. Like हमें क्या करना चाहिए कि मान लेते हैं कि फॉर एग्जांपल मैं biochemistry डील कर रहा हूँ और आज मैंने अमीनो एसिड पढ़ाया, तो, अ, कल जो है वो प्रोटीन पढ़ाऊंगा, परसों एंजाइम, जैसे इस तरीके के टॉपिक्स लिस्टेड आउट रहते हैं। तो बच्चे क्या करते हैं कि पहले पूरा biochemistry का इंतजार करेंगे फिनिश होने का, लेकिन ये नहीं करना चाहिए। करना क्या चाहिए कि कल के क्लास में आने से पहले उन्हें प्रीवियस जो पढ़ाया गया है उसको जो है 15 मिनट ही सही, बस रिवीजन ही सही, रिकॉल नहीं भी कर रहे हैं, रिकॉल करें तो that's, that is the best कि उसको रिकॉल करें, 15 मिनट ही सही उसको रिवाइज करके आए अगली क्लास में आने से पहले। और फिर उसके जैसे पहली क्लास का रिवीजन आपने कर लिया, दूसरी क्लास में आने से पहले पहली क्लास का रिवीजन होगा 10 मिनट, तीसरी क्लास में पहले दोनों क्लास का रिवीजन होगा, चौथी क्लास में पहले तीनों का होगा, तो प-, जो पहला वाला क्लास होगा वो तीसरी बार रिवाइज हो रहा होगा, ठीक है, पहली क्लास का रिवीजन, और पांचवी क्लास में पहला वाला चौथी बार हो रहा होगा। इस तरीके से क्या होगा कि जब आप 15वें, 20वें या 30वें क्लास में पहुंच रहे होंगे biochemistry में, तो उससे पहले आप पहली क्लास को लगभग 30 बार रिवाइज कर चुके होंगे, तो आपको अलग से रिवीजन की जरूरत ही नहीं है, फिर उसी पढ़ते पढ़ते ही आपका रिवाइज हो चुका होगा। एंड that is, ये सिर्फ 15 से 20 मिनट देना होता है, लेकिन बच्चे देते नहीं, उन्हें लगता है कि ये हम लास्ट में ही करेंगे। अगर ये करें कि ह-, ये टारगेट बनाए कि जो मुझे कल पढ़ना है उससे जो पढ़ाया जा चुका है मैं पूरा पढ़ के ही कल क्लास में एंट्री करूंगा रिवाइज करके, अगर ये अप्रोच रखे तो लास्ट टाइम में फिर उन्हें 2 घंटा भी बहुत ज़्यादा लगेगा, 1 घंटे में पूरी यूनिट जो है वो रिवाइज कर सकते हैं।
इसमें मैं ऐड ऑन करना चाहूँगा, लाइक अगर आपका कॉलेज आपके होम या हॉस्टल से थोड़ा कोई फार अवे है, आप ऑटो से जाते हैं, ई रिक्शा से जाते हैं, तो वो जो ऑटो का ड्यूरेशन का पीरियड होता है, ट्रैफिक जाम से लगते हैं, तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं रिकॉलिंग के लिए कि आप हॉस्टल से लेकर कॉलेज के बीच में जो ऑटो या फिर ई रिक्शा में जाते हैं या फिर मेट्रो में जाते हैं, तो इसका ड्यूरेशन का यूज़ कर सकते हैं आप रिकॉलिंग के लिए।
और एक चीज़ तो मतलब दैट वाज क्वाइट, मतलब दैट इज़ क्वाइट फनी, मैं अक्सर क्लासेस में भी बोलता रहता हूँ कि मुझे सबसे बेस्ट लगता है शावर का टाइम। मतलब मैं अपने जब पढ़ाई करता था तो मैं, क्योंकि मुझे सबसे कूल जो टाइम लगता है वो, तो मैं अक्सर जो है, आप मेरे साथ रहे हैं हॉस्टल में तो यू नो दैट कि मैं काफ़ी लंबे टाइम तक जो है रहता था बाथरूम में, तो लोगों को लगता था इतने टाइम तक नहाता क्यों है। तो मेरा सबसे प्राइमरी मोटिव एग्जाम से पहले यही होता था, खुद को कूल रखना। और मैं उस 15-20 मिनट में जो मैं शावर टाइम में होता था, मैं पूरी चीज़ें, पूरा syllabus मार दा-, देता था, हेडिंग्स, और शायद उसी वजह से मैं गोल्ड मेडलिस्ट भी रहा <laughs> बीटेक एमटेक में। तो ये आप कर सकते हैं, मतलब आपको जो भी समय मिले, इट्स नॉट ओनली दैट कि आप ट्रैवलिंग कर रहे हो, आप सब्जी लेने जा रहे हो, दोस्तों के साथ वॉक कर रहे हो, आप करते करते अपने दिमाग में चीज़ों को घुमा सकते हो, उसी को रिकॉलिंग बोलते हैं। तो you can try and it will help your best.
Thank you sir. So next question Raveena ma'am से कि नोट्स प्रिपरेशन कैसे करें, अच्छे नोट्स कैसे बनाएं।
जी सर, एक्चुअली सर अच्छे नोट्स भी बहुत ज़रूरी हैं एक अच्छी प्रिपरेशन के लिए, क्योंकि अच्छे नोट्स ऐसा रहता है कि अगर आपने बहुत क्लियरिटी के साथ, क्लियरिटी के साथ अच्छे नोट्स प्रिपेयर करे हैं तो फाइनली जब आप रिवाइज्ड करेंगे चीज़ों को या दोबारा आपको पलट के देखना है तो आपको बहुत आसानी होगी। तो अच्छे नोट्स कैसे बनाना है, सबसे पहले तो होता है कि ऑर्गेनाइजेशन, आपको उसको बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज करना है। मतलब ऐसे नहीं लिखना। बहुत सारे स्टूडेंट क्या होते हैं ना कि इतने बुरे तरीके से, बुरा नहीं कहना चाहिए लेकिन हाँ ऐसे नोट्स बनाते हैं कि लास्ट में उन्हें ही समझ में नहीं आता कि उनने क्या लिखा है। और वहीं पर कुछ-कुछ बच्चे इतने शार्प तरीके से अच्छे से कलरफुल एकदम पेन, जैसे जब मैं अपने टाइम पे नोट्स बनाया करती थी तो मुझे लिखने का बहुत शौक़ है, अभी भी बहुत लिखने का शौक़ है, तो मैं कोई भी चीज़ पढ़ती हूँ तो उसको नोट डाउन ज़रूर करती हूँ। और नोट डाउन ऐसे भी, ऐसा नहीं कि एक ही कलर हम यूज़ कर रहे हैं, तो आप डिफरेंट पेन जो रहते हैं, डिफरेंट कलर होते हैं कि हेडिंग आपने किसी दूसरे तरीके से लिखा, फिर उसका जो पॉइंट है उसको हाईलाइट कर दिया, तो उससे क्या एक आसानी होती है कि लास्ट टाइम जब आपको रिवाइज़ करना है, अपने नोट्स को देखना है, तो आपको पूरा लाइन पढ़ने की ज़रूरत नहीं, आप उस एक पॉइंट को पढ़ेंगे और आपको सारी चीज़ें रिवाइज्ड हो जाती हैं। सेकंड थिंग ये होता है कि जब भी आप नोट्स बनाएं तो ऐसे आपको नहीं करना है कि बिल्कुल स्पेस नहीं देना है। जैसे आपने एक टॉपिक को ख़त्म किया, उसके बाद आप उसमें, उसमें कुछ स्पेस दीजिए, जिससे अगर आपको कनेक्टिविटी उसमें करनी है और अपनी तरफ से कोई चीज़ ऐड करनी है, बाद में ऐड करनी है, तो आप उसको ऐड कर पाएँ। इस तरीके से होता ये है कि जब आपके फाइनलाइज्ड नोट्स आपके पास होते हैं तो एक कनेक्टिविटी के साथ होते हैं, क्योंकि टीचर आपको पढ़ा रहा होता है, फिर आपने कुछ पॉइंट्स उसमें नोट्स कर लिए, लेकिन जब आप खुद से पढ़ते हैं तो ऑब्वियस है आपको एक दो ऐसी एक्स्ट्रा लाइन, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, फिर आप उसको ऐड कहाँ करेंगे। तो इसीलिए वो जो स्पेसिंग है वो इस तरीके का काम करता है। सेकेंड, थर्ड जो होता है कि कलराइजेशन, आपको कलर का भी इस्तेमाल करना है और जितने भी आप नोट्स बनाएं आप कोशिश करिए कि डायग्राम के फॉर्म में बनाएं। डायग्राम भी एक one of the most important thing है आपके नोट्स के लिए।
और भी आप इस तरीके की जो भी आपकी क्रिएटिविटी है, जैसे बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जो सिंबल के साथ अपने नोट्स को बनाते हैं, बहुत से बच्चे ऐसे भी होते हैं जो कलर के साथ या डायग्राम के साथ। So it's totally up to you what you want to do, लेकिन आपको अपने सारे नोट्स बहुत क्लैरिटी के साथ बनाने हैं, जिससे बाद में जब आप उनको पढ़ें, रिवाइज करें, रिकॉल करें, तो आपको थोड़ी सी आसानी हो। Thank you.
Thank you Raveena ma'am.
इसको लेके मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगी, ये जो नोट्स बनाने वाले स्टूडेंट्स होते हैं तीन तरह के होते हैं। एक होते हैं जो लिखते हैं खुद लिखे खुद ही पढ़े, एक होते हैं खुद लिखे सब पढ़े, और जो तीसरी कैटेगरी होती है वो अल्टीमेट होती है, खुद लिखे खुदा पढ़े। तो आपको नोट्स कभी खुद लिखे खुदा पढ़े वाली कैटेगरी में नहीं बनाना है। या तो आप बनाइए खुद लिखे खुद पढ़े जो आप अपना पढ़ सके, या बेस्ट होता है वो नोट जो खुद लिखे और सब पढ़ पाए, सब जान पाए। तो ऐसी कैटेगरी के नोट्स बनाना सबसे बढ़िया होते हैं।
Thank you sure sure.
एक चीज़ और मैं ऐड ऑन करना चाहूँगा। नोट्स में जैसा कि रवीना मैम ने भी काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिव चीज़ों को डिलेबरेटली बताया कि कैसे आप नोट्स बना सकते हो, और मनीषा मैम ने बिल्कुल सही बोला कि कुछ लोग इस तरह की राइटिंग या इस तरीके के कंटेंट बनाते हैं कि वो खुदा भी शायद पढ़ने में उसे बड़ी दिक्कत आएगी। तो बट ऐसी नोट्स खुद ही ना खुद ना बनाए कि खुद ही पढ़ने में कि ये लिखा क्या था दो दिन पहले, ऐसा ना हो। एंड दो चीज़ें और ऐड ऑन कर सकते हैं। पहला तो आजकल माइंड मैप का जो है वो चक्कर चलता है कि आप एक कॉन्सेप्ट से माइंड मैप कर सकते हो, एक डायग्राम बनाओ जिसमें सारे जो है कॉन्सेप्ट्स को टर्म्स के साथ लिख सकते हो। और मैं इसी माइंड मैप में एक टर्म कनेक्शंस की मैं बात करता हूँ कि जैसे for example if you are like making a notes for replication, detail notes is different one, short notes is different one. Shorts का तरीका भी एक है कि उसको माइंड मैप में मर्ज करो विथ टर्म नोट्स। मैंने एक नया निकाला है टर्म नोट्स का कि फॉर एग्जांपल अगर आप रिप्लिकेशन कर रहे हैं तो रिप्लिकेशन में आपने बीच में लिखा रिप्लिकेशन बॉक्सेस में और उसके साथ आपने फिर फ्लो बनाया प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स, एंड प्रोकैरियोट्स में फिर आप टर्म्स को लिखे DNA A, DNA B, DNA G, polymerase third, polymerase one, ये सब टर्म्स को सिर्फ लिखा, उनके बारे में नहीं लिखा। ये अब जो उनके बारे में छोटी छोटी चीजें, कौन five prime to three prime polymerase, कौन five prime to three prime exonuclease, कौन हेलिकेज, सिर्फ एक पेज में पूरी इंफॉर्मेशन, जैसा कि आपने रिकॉलिंग एक्सप्रेस के नोट्स में देखा होगा, one page will contain lots of information. अगर आप सही तरीके से टर्म्स को सिर्फ लिंक करें फ्लो चार्ट्स के फॉर्म में या मैप के फॉर्म में, तो उससे क्या हो जाएगा कि कभी भी आपको अगर जल्दी रिकॉल करना पड़े, या जैसा पहला क्वेश्चन था प्रीवियसली अगर मुझे शॉर्ट टाइम में रिकॉल करना पड़े तो बहुत हेल्प करेगा वो इस शॉर्ट तरीके के नोट्स हैं। Thank you.
So next question Manisha मैं पूछना चाहूँगा, what to do if topic is hard? अगर कोई टॉपिक हार्ड है तो फिर क्या किया जाए?
Uh, कई बार हमें क्या लगता है जब हम पढ़ रहे होते हैं तो कोई टॉपिक बहुत हार्ड लगता है। अगर हम टेक्स्ट बुक प्रेफर कर रहे होते हैं स्पेशली, तो टेक्स्ट बुक में कई बार क्या होता है काफ़ी हैवी टर्म्स होते हैं, काफ़ी बल्क पैराग्राफ दिखाई देते हैं, बल्क डायग्राम दिखाई देते हैं, तो हमारा या तो मन नहीं कर रहा होता है उसको पढ़ने का कि भाई इतना हैवी है, देख के ही हम डर जाते हैं कि कैसे पढ़ेंगे। तो उसके लिए प्रेफर करें, सबसे पहले स्टार्ट करें शॉर्ट नोट से या शॉर्ट कॉन्सेप्ट से शुरू करें। दूसरा, अगर आप टेक्स्ट बुक लेके बैठ रहे हो और पहली बार डर जा रहे हो या आपको ब्लॉक फील हो रहा है कि दिमाग में अरे ये तो ब्लॉक हो गया, मेरा दिमाग ही नहीं चल रहा, तो पहले पाँच छः मिनट का ब्रेक लो, उसमें कुछ लाइट एक्टिविटी करो और जब आपका ब्रेन वापस से मूड हैप्पी हो जाएगा, अच्छा हो जाएगा, तो वापस से उसको शुरू करो। और पूरे टेक्स्ट को एक बार में नहीं पढ़ना है कि अगर दस लाइन का पैराग्राफ है तो पूरा पैराग्राफ दस लाइन का एक बार पढ़, दो दो तीन तीन सेंटेंस पढ़ो, उनको समझने की कोशिश करो। जब ऐसे छोटा छोटा ब्रेक कर करके पढ़ोगे ना, कॉन्सेप्ट अपने आप समझ में आ जाएगी। इसके अलावा अगर टेक्स्ट बुक से नहीं चीज़ें समझ में आ रही है तो अपने टीचर से पूछ सकते हो, जो भी, जैसे अगर आपने Vedemy ज्वाइन किया है तो जो भी रिलेवेंट सब्जेक्ट के जो भी टीचर हैं उनको आप डायरेक्ट कांटेक्ट करके पूछ सकते हो। अगर जब भी नहीं समझ में आ रहा है, आपके मेंटल लेवल का सबसे अच्छा जो अंदाज़ा होता है वो आपके दोस्तों को होता है, तो अपने दोस्तों में से उस होशियार बंदे को चूज करो जिसको सारी चीज़ें आती है, उसको बिठाओ, उससे पूछो कि भाई ये कैसे होगा, ज़रा मेरे को समझा दे। अगर वो समझा दे रहा है तो, तो वो आपका अच्छा दोस्त है, आप समझ लो कि वो आपकी तरक्की चाहता है इसलिए वो आपको समझा रहा है। अदरवाइज ऐसे दोस्तों से किनारा भी कर सकते हो। और दूसरी चीज़ कि चीज़ों को समझने की कोशिश करो, पहले ही देख के भाग नहीं जाना है कि मुझे मैथ्स नहीं आती, मैं तो मैथ्स से डील ही नहीं करूँगा, मुझे मैथ्स नहीं आती, मैं जीएस का सेक्शन अटेम्प्ट ही नहीं करूँगा। ये चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए। अपने अंदर पॉजिटिविटी लेके आओ कि आप कुछ भी कर सकते हो, कोई भी एग्ज़ाम अटेम्प्ट कर सकते हो, कोई भी सेक्शन जो है वो समझ सकते हो। दुनिया का कोई भी चीज़ ऐसा नहीं होता कि जिसको आप समझ नहीं सकते हो। ह्यूमन ब्रेन है, बहुत कैपेसिटी है, ट्राई करो।
एक्चुअली यहाँ पे इसी बात को मैं थोड़ा सा और एक्सटेंड करके कहना चाहती थी। होता ये है कि हार्ड टॉपिक की हम बात करें तो बिल्कुल ऐसे बहुत से टॉपिक्स हैं हमारे syllabus में जो काफ़ी हार्ड हैं और समझ में नहीं आते। जब मैं भी प्रिपरेशन करती थी तो ये चीज़ होती थी। तो क्या होता है कि दिमाग में भी एक सैचुरेशन होता है कि आप जब चीज़ों को पढ़ रहे हैं और एक टाइम ऐसा आएगा कि जब आप सैचुरेट होंगे और उसी टाइम अगर आप, आप उसी टॉपिक की या जो कोई हार्डर टॉपिक उसे प्रिपेयर कर रहे हैं तो असल में भले वो ईजी होगा फिर भी आप उसे प्रिपेयर नहीं कर पाएंगे। तो आपको करना क्या है कि अगर ऐसा कोई टॉपिक है जो आप नहीं प्रिपेयर कर पा रहे तो उस दिन के लिए उसको छोड़ ही दीजिए। फिर नेक्स्ट डे जैसे ही आप इनिशिएट कर रहे हैं या अर्ली मॉर्निंग या जब भी आप अपनी एग्ज़ाम, अ, सो के उठे और फिर प्रिपरेशन करने बैठ रहे हैं तो उस टाइम भी आप उस सबसे पहले उसी टॉपिक को डील करिए। एंड ऑनेस्टली गाइज ये बहुत इफेक्टिव होता है क्योंकि मैंने ऐसे बहुत से टॉपिक्स थे जो मैं ऐसे ही पढ़ती थी जो मुझे हार्ड लगते थे और जैसे ही, अ, स्टार्टिंग में हम उस टॉपिक को पढ़ लेते दिन की शुरुआत में जैसे ही हम प्रिपरेशन करने बैठ जाते थे तो वो हमें समझ में भी आ जाता है। लेकिन अगर समझ में नहीं आ रहा है तो बार-बार उसको ट्राई नहीं करना है पढ़ने के लिए, क्योंकि हम डीमोटिवेट भी हो जाते हैं कि हमें समझ में नहीं आ रहा है। तो आप ये भी एक चीज़ फॉलो कर सकते हैं अगर आपको ठीक लगे तो।
एक और चीज़ मैं इसमें ऐड ऑन करना चाहूँगा।
कि अगर आप क्रिकेट देखते होंगे, अक्सर मैं अपने चीज़ों में क्रिकेट का एग्जांपल लेता हूँ, एक बहुत ही क्रिकेटिंग शॉट है पुल शॉट। अब रोहित शर्मा से पूछोगे तो वो कहेगा पुल शॉट इज नथिंग यार, इसे कौन नहीं खेल सकता, क्योंकि मैं तो दस में से छः बार या सात बार छक्के मारूँगा इस पर। लेकिन वही आप बात करोगे श्रेयस अय्यर की, तो दस में से छः बार आउट हो चुका है, तो वो कहेगा no, pull shot is not good. So it depends on the mind and your skills, right? So first of all कि आप ये डिफिकल्ट और इजी का कॉन्सेप्ट हटा देंगे ना, तो आप उसी डिफिकल्ट चीज़ों को जो है मास्टरी कर सकते हैं। पहली लड़ाई जो है माइंड से होती है, तो पहले ये कि कौन डिफिकल्ट है, कौन हार्ड है और कौन जो है ईजी है, ये दूसरों के ओपिनियन से डिसाइड नहीं करना है। Somebody is saying on the YouTube या somebody is saying in any video कि यार दिस सब्जेक्ट और this topic is very difficult, so that person is saying on on the basis of their experiences, right? वो अपने एक्सपीरियंसेस पे बता रहा है। हो सकता है कि वो श्रेयस अय्यर हो, लेकिन अगर रोहित शर्मा होगा तो वही बोलेगा कि अरे यार वो तो डिफिकल्ट है ही नहीं, क्योंकि जैसे फॉर एग्जांपल biochemistry और टेक्निक्स, आपको बहुत ऐसे लोग मिलेंगे जो हमेशा टेक्निक्स को तो लेके हर कोई बोलेगा it's very difficult, it's very difficult, but for me मुझे तो सबसे ईजी लगता है क्योंकि सबसे इंटरेस्टिंग भी लगता है। तो ये डिपेंड करता है कि आप किस पर्सन से बात करें, और ये भी मेरे एक्सपीरियंसेस पे। तो आप अपने एक्सपीरियंसेस को अगर किसी भी यूनिट, किसी भी सब्जेक्ट या टॉपिक में बेहतर बनाना चाहते हो तो दूसरे के ओपिनियन की बजाय आप खुद के स्किल पे रिलाई करना कि मुझे सच में क्या समझ में आ रहा है और क्या नहीं आ रहा है, उसके बेसिस पे आप स्ट्रॉन्ग और वीक को डिसाइड करिएगा, ना कि दूसरे के ओपिनियन पे, और उसी हिसाब से तैयारी करिएगा। Thank you so much.
या टेक्निक्स को छोड़ना भी चाहिए, PhD is all about techniques.
हाँ, और डेफिनेटली जैसे कि यहाँ पे सभी एक, दो डॉक्टर बैठे हुए ऑलरेडी, डॉक्टर विशाल और ये मनीषा भी डॉक्टरेट होने वाली है, और अगर भगवान ने चाहा तो हम भी हो जाएँगे। <laughs> एंड सारे डॉक्टर्स बैठे हुए हैं। अच्छा, मैं सभी से पूछना चाहूँगा कि जैसे बच्चे लोग बोलते हैं कि आपके पीएचडी में, मैं एक क्वेश्चन कंटिन्यूएशन में कि टेक्निक्स का कितना रोल रहा है, क्या सच में जो टेक्निक्स यूनिट जिसमें हम टेक्निक्स की बात करते हैं, तो आपने पीएचडी में कौन-कौन सी टेक्निक्स क्या यूज हुआ था, टेक्निक्स का जो एप्लीकेशन है, आप लोग कुछ बोलना चाहें कि हाँ कितना रोल प्ले किया आपने?
ओके, तो जी जी थैंक यू सर. एक्चुअली पहला तो ये है, जैसे मेरी बायोलॉजिकल साइंस स्पेशली मैंने cell biology में अगर आप कहें एक तरीके से, तो वहाँ पे मेरा रिसर्च क्राइटेरिया है, मैंने ब्रेन में जो सेल्स हैं, न्यूरॉन सेल्स, उन पे काम किया है। तो मैंने काफ़ी सारी टेक्निक यूज़ करी थी। लेकिन मैं आपको एक चीज़ ये मेंशन कर दूँ कि अगर आप बायोलॉजिकल साइंसेस में, चाहे आप जूलॉजी की बात करें, प्लांट की बात करें, या किसी भी पीएचडी में किसी भी एरिया में आपको करना है, स्पेशली लाइफ साइंस में, तो आप टेक्निक से तो बच ही नहीं सकते। और ऐसा भी नहीं कि केवल आपको थियोरेटिकली नॉलेज होना चाहिए, आपको सारे इंस्ट्रूमेंट को ऑपरेट करना पड़ता है। एक ना एक ऐसा कोई इंस्ट्रूमेंट होगा जो आपको प्रॉपर चलाते आना चाहिए। एक तो मैं ये बहुत मिनिमम कह रही हूँ, एटलीस्ट पाँच से छः ऐसे इंस्ट्रूमेंट होते हैं। तो उससे पहले ज़रूरी क्या है कि आपने उसको एटलीस्ट थियोरेटिकली पढ़ा हो, आपके पास उसका प्रिंसिपल तो होना चाहिए कि वो कैसे वर्क करता है। तो ये तो आपको काम करना चाहिए, कर, करना ही पड़ेगा।
एंड सेकंड चीज़ जो टेक्निक की है वो ये है कि पीएचडी में अगर आप इनरोल्ड होंगे तो जितना भी आपका काम होगा, जो भी आप काम परफॉर्म कर रहे हैं, तो अगर आप कहीं दूसरी, जैसे कहते हैं कि आउटसाइडर से हम बहुत से काम परफॉर्म कराते हैं, तो आप टेक्निक से अगर वहाँ बच जाएंगे, लेकिन फाइनली एट द लास्ट जब आप प्री सबमिशन देंगे या वाइवा होगा तो उस टाइम आपसे बहुत क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो भाई प्रिपरेशन कर लीजिए पहले टेक्निक की, इसके बाद फिर पीएचडी में एडमिशन ले लीजिए। अब CSIR में करना हो CSIR में कर लो, नहीं तो फिर दो चार महीने निकाल के बाद में पढ़ना तो पड़ेगा, तो छोड़ नहीं सकते हैं टेक्निक को, तो बिल्कुल डेफिनेटली पढ़िए। आपका एक्सपीरियंस मनीषा मैम? <laughs>
अ, जैसे कि मेरा एक्सपीरियंस रहा है, मेरे को पीएचडी के दौरान शुरू में मेरे को बहुत कुछ नहीं आता था, पर करते करते मैंने काफ़ी कुछ सीख लिया है। अब वहाँ पे आपको रेगुलरली यूज़ पड़ेगा माइक्रोस्कोप का, फिर, अ, आपको एफ ए सी एस है, फिर उसके बाद एच पी एल सी है, एफ पी एल सी है, बहुत सारे क्रोमेटोग्राफी टेक्निक्स का यूज़ पड़ता है, बार बार स्पेक्ट्रोफोटोमीटर का यूज़ पड़ता है। जब भी आप कुछ ग्रोथ कर रहे हो, बैक्टीरिया ग्रो कर रहे हो, कुछ कर रहे हो, तो बार बार आपको स्पेक्ट्रोफोटोमीटर का भी यूज़ आएगा। इसके अलावा फर्मेंटेशन जब हम कर रहे होते हैं तो बार बार फर्मेंटर, फर्मेंटेशन कैसे हैंडल करते हैं, उसको ऑप्टिमाइज़ कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ें, किसी भी माइक्रोबियल के ग्रोथ को कैसे ऑप्टिमाइज़ करते हैं, ये हो गया। बहुत सारी चीज़ें, इंक्यूबेटर हैंडल करना, ऑटोक्लेव हैंडल करना, लेमिनार हैंडल करना, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपको आना चाहिए। तो अभी मैं आगे इसको फॉरवर्ड करती हूँ विशाल सर को।
सो, इसमें अब लाइक मैं ये बोलना चाहूँगा कि कुछ फिजिकल टेक्निक्स के साथ साथ आप सॉफ्टवेयर टेक्निक्स पर भी काम कर सकते हैं, कर सकते हैं। वो जैसे मेरा काम बेसिकली सॉफ्टवेयर से था, तो लाइक ऑप्टिमाइजेशन टेक्निक्स, कोई सॉफ्टवेयर हो गया, मिनी टैब हो गया, मैटलैब हो गया, तो इनको भी आप सीख सकते हैं। साथ साथ मशीन लर्निंग जो आजकल आप बहुत सुन रहे होंगे, मशीन लर्निंग, बिग डेटा, तो मशीन लर्निंग का टेक्निक एक, ये भी एक सब टेक्निक्स ही होती हैं, तो इनको भी आप पढ़ सकते हैं क्योंकि इनका भी बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला है पीएचडी में। सो मेरा रिकमेंडेशन यही रहेगा, यूनिट थर्टीन को मत छोड़िएगा।